उस समय कोई क्यों नहीं बोला कि अगर हम लोग नहीं तो आप लोग आप लोग नहीं तो आगर हम लोग ना पती हैं जो उसे पता ही नहीं कि रोजगार होता है यूपी के बाहरत जिसने दुनिया नहीं देखी पॉलिटिक्स के उसमें उसको आप ऐसे बना रहे हो दो हजार उनतीस से पहले पहले भारत विश्व गुरू बन जाएगा कहां विश्व गुरू बनेगा मोदी जी खराब कर दिये दिश्व को चलने तो विपक्स तो बाते कर बादी और क्या चाहिए पब्लीक को पांच लाग की मेडिकल सुवीदा देदी है कोई आज से किया कि 70 साल में किसी ने आज तक कांग्रेस ने और विपक्ष ने किया इन्होंने 20 साल में कर दिया कि विपक्ष में आप किसको बेठा पाते लोगतेंट्र के लिए विपक्ष तो होना चाहिए जो नेता विपक्ष इसको आप बोलते हैं उसमें कौन बैठा नश्कांग्रेस का मेंबर भी नहीं कहेगा को भी नहीं कहेंगा ऐज आपी आप मोदी ने जो कुछ किया है नहीं किया है अच्छा तो इस इंडिया में मतलब गांधी परिवार कांदी परिवार आ सब्सक्राइब कटके को अध्यक्ष कांधी जो चोंनाटक कम लेकिसी करने आप किसको मानते हैं कि अध्यक्ष है तो अध्यक्ष से बड़ा ओधा किसका हो सकता है पार्टी में आपको क्या लगता है कि इस बार जो मोदी जी अपने लिए टार्गेट रखे चार्ट सो पार का वह वाकिए हकीकत होने वाला है होगा क्योंकि हमाई पास ऑप्षण ही नहीं है हम किस बेस पे किसी को वोट देंगे ऐसे प्राइमिस्टर एक पूछन है कि एक बंदा किसी ऐसे प्रामिनिस्टर किसी को देखे राहुल गांदी की एक क्वाइंट बताइए आप मंदाब अब अनर्जी के नाम आपने लिए ए इसे पता ही नहीं कि रोजगार होता क्या तो यहीं सट किया जा रहा है कि मोदी जी की रिक्षा चल ले गली-गली तो रोजगार बड़ा अब जब कंप्यूटर लुग आया था वो किसके युग में आया था तब नौक्रियां छटी थी तब यह कोई क्यों नहीं बोला कि नौक्रियां कम हो रही है तब कुछ रिपॉइंट नहीं होता है और वाजीब आपका जवाब है तब कुछ ने क्यों नहीं कहा कि कॉंग्रेस जो है धन्व के नाम पर देश को बातरी आज मोदी बातर है जिसने हमें श्रिंदक में बोलना सिखाया कि उस पर हमारा समविधान थोपा गया था तो गोवा के हमारा राज नहीं था तो कैसे उन्ह अब इतने लोगों मुझे पूछी किसी के पास दूसरों ऑप्शन एक भी पॉइंट है उनके पास यह पॉइंट है पचासों कांट तो हो चुके निर्भया से लेकर सब हो चुका उसके बाद एक मणीपूर को लेकर बैठे हो अब यह बताई अभी कॉंग्रेस जो बात कर रही है कि विरासत पर भी टेक्स लगाने की बात कर रही है अगर कॉंग्रेस आई तो ऐसा कर देकर हम जाक चुके हैं हम इतने अच्छी दरा जाक चुके हैं कि हम अपनी दो चोड़ों तुम्हारी ले आएंगे हम अब कश्मीर जाने नहीं देंगे प्योंके लेके आएंगे अब हमारा कश्मीनी जग प्योंके वापिस आएगा अब वह ही हो गया है कि सरकार जो उत्तरपरदेश के अंदर है वह कैसा काम की डबल इंजन में जब फ्यूल ही नहीं है तो किस बात का इंजन आप बिना फ्यूल के इंजन क सबस्कार नहीं है लेकिन विपक्स में लोग कहते हैं कोई भी बन जाएक है आप किसको विपक्स में खड़ा पार रहा है उसको ऊप्यूलियू नहीं देखी पॉलिटिक्स के वह उसमें उसको आप ऐसे बिया बना रहे हो कि उपी के बाहद अखलेश की क्या है सियतस है वह तो टो कहते हैं कि अखलेश यादोपरदान बंत्री बनने चाहिए उनकी बेटी भी आह करी है बेटी शजक्राइब करें करें सब करें कैसे बोल सकते हो कि मोधी के अलावद सब के पास खड़े कंद ध। मोधि के खड़े हो रहा है मुधी जी ने बयान दिया कि कॉंग्रेस चीनने नहीं थे थे खुद लोटने वाले बन चुके हैं हम अपना हग छोड़ने वाले तो नहीं है हम उनका हग उनसे चीन लाएंगे लेकिन अपना हग नहीं छोड़ेंगे अच्छा मैडम आप ये बदाइए ऐसे वुमेन कितनी सेफटी कितनी सिक्योर्टी आप मानती है आज के समय यूपी में तो बहुत है आज भी मैं अयुद्या में हन्मान गड़ी में खड़ी थी मुझ मुझे नहीं ड़श कर सकते हैं श्री नगर गई भूता कि अगरहम लोग ना हो तो आप लोग यूद्टि उल्याओं घृट कर रहे हैं प्रेर यह कि मोधी जी ने किना आरोह लगाने वाले यह होता है पटाएं हम बढ़ां आर हम ही मृझता है कि ये बताइए गेले कि क्या उन्हें ने मिल्स बनाई क्या उन्होंने कुछ ऐसा रोड भी तब नहीं बन रहे थी कि उसमें भी रोजगार है आज इरिक्षा चलना उसमें भी रोजगार है एक ठेली वाला जो दूप में ख़ड़ों के कमार देखिए लोगों का यह मानना है कि मैं आमें पास हूं तो उनको कैसे जॉब मिलेगा उनको जॉब नहीं मिल सकता क्योंकि उनके क्वालिटी वह ही नहीं जो आपके अंदर है तो इस करण जो पढ़ाई करने के सासा सोचता है कि मैं वह कर ले जाओंगा तो यह पॉसिबिल नहीं है आपको रोजगार चाहिए कि आपको जो आप लिखा नेता तो केजडिवाल करावा कोई नहीं है लेकिन आप बात करने के तामीज है मैं बात करने की तामीजी ना सैंस कि वह क्या पूलते हैं जो आपने बच्चे नहीं पच्छों को आज भी किसी भी नेता में अपने बच्चे को कि 14 से पहले कि आर्मी माट डाला नहीं डाला था अभी यह जो कौन सी वीर योजना आई है अगनी वीर की तरह में मनोश तिवारी ने अपनी वड़की को डाला इसमें हमने तो आज दक किसी नेता को नहीं देखा जो आर्मी में गया और जिसका बच्चा आर्मी में गया हो कि तो आप बताएं रोजगार अब रोजगारी सब्सक्राइब को आप इतना कमजोर बता रही हो और आप मैसे ही नहीं विपक्ष है कौन मुझे आप बताओ तो विपक्ष है कौन वो कहने कि दोनों चरण भाजपा हार गई और पांच चरणों पे सोनिया गांदी से लेके नहीं आपको पता नहीं है आप जो डेख रहे हो इतने पर संट चुना हुआ अब 14 और 19 को देख रहे हो जब आप 14 और 19 पहले कि देखो कि जो वोटिंग हुई है उसके एक सब्सक्राइब कर दिया इस लिए मोधी आया तो लोगों ने वोट दिया फिर इतना कुछ हो गया 15 सालों में फिर लोगों ने 19 को वोट दिया आप 14-19 को हटाके अगर आप पहले की वोटिंग देखो के परसंटेज तो उसमें कोई ज्यादा फरक नहीं है आप से 14-19 के लोगों को क्यों अपनी तरफ आकरशित करने में ऐसाफल है और इतनी बड़ी पार्टी आज बिल्कु पॉइंट होना चाहिए अट्रेक्शन के लिए अगर मैं बाइक ऐसे लेकर खड़ी हो जाओ तो आप से यहां से निकल जाओगे सेम यह कॉंग्रेस के साथ भी क्योंकि बोलने को कुछ नहीं है करने को तो पहले भी कुछ नहीं था बोलने को कुछ है इने तो कौन उनका क्य देगी भाजपा चार सो पार तो नहीं जाएगा क्योंकि जब उनका परसेंटेज हुआ था तो सिक्स्टी प्लस फॉर्टी था अब सब में लगए हैं तो चार सो बार तो देखे मुश्किल है मुश्किल है लेकिन हाप पूर बहुमत और अच्छे बहुमत से आएगे सरकार पूर बहुमत के साथ आएगे वक्ष का क्या होगा 24 के बाद में लेंगे और शादी उनके हो नहीं है तो वह सन्यास लेके अपना देखेंगे और उनकी प्रियंका गांदी राइवर्ट एक बात ये बताईए जैसे कहा जाता है कि योगी हिंदूों के देखते हैं कभी किसी पोषधी कि लिए कभी किसी नहीं करने देखिस का देखिसर ना फैसी के लिए कभी किसी नहीं सर दो मुशलमान का नहीं थैसि ने कहा जै कि योगी मठ में चले जाएंगे और मोदी पहाड़ों में चले जाएंगे तो वह हमको बताएंगे कौन बचाने आएगा तो आप सोचिए उनकी मानसिक्ता क्या है आप देखिए कि कश्मीर के रास्ते ही कि हमेशा आतमगाद आया पंजाब ने काफी साल पहले बंद हो गया कश्मीर में ही आया क्यों कि मुस्लिम ह मुस्लिम करने नहीं आखड़े होते हैं लेकिन मानिए कि मुस्लिम के अंदर आज भी पाकिस्तान प्रेम चुपा है मोदी जी के जो इतिहास में दर्ज होंगे काम कोई ऐसा काम आप मानती है चलो राम बंदिर हो गया दारा 370 और कुछ जोग बदलाव किया हो 14 के बाद में मोदी जी काने के बाद पॉलिटिक्स में कोई आप चेंज देखती हूं मेरे कजिन्स वगरा है नियॉयॉक वगरा में पढ़ते हैं तो आज वो मतलब जाके लोगों से पर कहते हैं कि मैं इंडिया से हूं तो उनको पता है कि इंडिया का प्रैमिनिस्टर कौन है पहले सबसे बड़ा प्रदान मंदरी के पैचान और उसको सब लोग रहा है हिंडुस्तान मजबूत है ना रहा है यह उनकी भूल है इस बूल में पंपट रहा है कैसे हम जबूत है हम अपने मंदर को नहीं बचा पा रहे थे हाज मंदिर बचाना एक हम आज मंदिर छोड़ दीज वे जब 90 रहा था तो तो किसी नेता ने कभी यह नहीं बोला कि हम जाके उनको उनका हमारे हिंदुओं को उनका हग दिलाएंगे तब किसी नेता बात ही आपको मैं टाइम और डेट नहीं बता सकता हूं इनकी एक क्लिप आई दिया नियूस में जैसे आपका चनल है इनकी क्लिप आई थी यह बहुत अच्छे जो बोलके आई थी और हिंदुस्तान का धंड़ा रहा रहा था कि यह देखिए बने तो विपक्षो विपक्षो खतम ही कर दिया आपनी अपनी वाई क्यां सोचता है वह इनकी सोच है लेकिन विपक्ष खतम नहीं होना चाहिए बोलेगा को में वूना चाहिए अब आज उठाने वाला भी तो होना चाहिए ना वह भलgunt करें जाने वाला भी तो यह चल्द बीट तो रही है हम यहां ब्राइब दुनिया जो हो रहा कुछ भी हो ऑगडबंधन से किस तरह सामना करें अब इस साथ singular का जवाब मैं तेसमें नहीं यह यह यही दे सकती